नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2021 के pre quarter final number two के बारे में, जो कि फ्रेंड्स सौराष्ट्र और केकेआर के बीच में खेला जाएगा, यानी कि SAU vs KKR। तो फ्रेंड्स, जब भी आप लोग ड्रीम इलेवन की टीम चुनते हो या फिर कोई भी फैंटेसी टीम चुनते हो तो आपको पता होना चाहिए कि उस दिन की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है और उस दिन की फ्रेंड्स बैटिंग ऑर्डर क्या होने वाला है। सारी बातें इस वीडियो के अंदर में बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे प्लेयर्स की रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में और टीम के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में बताएंगे और प्लेयर के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में भी बताएंगे। Pitch Report के बारे में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे और Weather Report के बारे में भी फ्रेंड्स हम आप लोगों को बताएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो के अंत में हम आप लोगों को एक यहाँ पर टीम देने वाले हैं जिसे लगाकर फ्रेंड्स आप आसानी से जो है जीएल को विन कर सकते हो। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से आप हमारे साथ नहीं जुड़ पा रहे हैं तो Telegram पे जाके सर्च कीजिएगा वी ग्यारह जी फंतसी, पहले ही नंबर पर फ्रेंड्स आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। हालांकि फ्रेंड्स वहां पर हमारे थोड़े से कम सब्सक्राइबर हैं, पर आप लोग जो है हमें सपोर्ट करोगे तो हमारे भी औरों की तरह सब्सक्राइबर वहां पर बढ़ जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं Match Details के बारे में। तो ये मुकाबला 16 तारीख यानी कि कल को खेला जाएगा, दोपहर के 1 बजे खेला जाएगा भारतीय समय अनुसार। Venue की बात करें तो Arun Jaitley Stadium जो कि Delhi में है, इस मैदान पर खेला जाएगा। अब फ्रेंड्स हम लोग बात कर लेते हैं इस मैदान के यहाँ पर Pitch Report के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अरुण जेटली मैदान की जो पिच है ना, यहाँ पर थोड़ी सी आपको slower दिखाई दे सकती है। बीच के ओवर्स में यहाँ पर फ्रेंड्स आपको स्पिनर्स का थोड़ा सा बोलबाला दिखने वाला है। हालांकि बल्लेबाजों को इतनी परेशानी स्पिनर्स के खिलाफ खेलने को नहीं होगी, पर बीच के ओवर्स में थोड़ा सा स्पिनर्स का बोलबाला आपको देखने को मिलेगा। और जो भी टीम फ्रेंड्स यहाँ पर toss जीतेगी वो यहाँ पर चेज करने के लिए देखेगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये मुकाबला जो है काफ़ी बड़ा मुकाबला है और बड़े मुकाबले में ज़्यादातर टीमें चेज करने को देख रही हैं इस टाइम पे। अब बात करते हैं Weather Report के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बारिश का कोई भी चांस नहीं होने वाला है। टेम्परेचर 23 से 26 डिग्री सेल्सियस के बीच में यहाँ पर रहने वाला है मैच जब तक चलेगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको दोनों ही टीमों का स्क्वाड दिखाया है, आप यहाँ पर स्क्वाड देख सकते हो। यहाँ पर आप कर्नाटक का स्क्वाड देख सकते हो और फ्रेंड्स यहाँ पर सौराष्ट्र का स्क्वाड भी मैंने आपको दिखाया है। एक बार वीडियो को पॉज करके आप इनका स्क्वाड देख लीजिएगा। अब फ्रेंड्स पॉसिबल 11 के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। पॉसिबल 11 के बारे में बात करें, कर्नाटक की पॉसिबल 11 और बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करूं फ्रेंड्स तो Devdutt Padikkal और Mayank Agarwal आपको प्रोबेबली ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको मनीष अग्रवाल, मनीष पांडे और करुण नायर आपको वन डाउन और सेकंड डाउन की पोजीशन पर दिखेंगे। अनिरुद्ध जोशी आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एक मतलब थर्ड डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखेंगे और यहाँ पर कृष्णप्पा गौतम आपको एक ऑलराउंडर के तौर पर दिखेंगे। दो से तीन या फिर चार ओवर भी कराएँगे। श्रीकर भरत आपको विकेट कीपिंग की भूमिका में दिखेंगे। जगदीश सूचित फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक ऑलराउंडर के तौर पर दिखेंगे। केसी करियप्पा आपको बॉलिंग के तौर पर दिखेंगे। चार ओवर डालते हैं अपनी टीम की तरफ से। प्रसिद्धि कृष्णा भी चार ओवर डालते हैं। विजय कुमार व्यसक अपनी टीम की तरफ से फ्रेंड्स यहाँ पर चार ओवर डालते हैं। तो यहाँ पर सारी बातें मैंने फ्रेंड्स आपको कर्नाटक टीम के बारे में बता दी है। अब फ्रेंड्स उसके बाद हम इन प्लेयर्स के जो है रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर जो है सौराष्ट्र की प्लेइंग इलेवन के बारे में। सौराष्ट्र टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हिमालय वराद आपको फ्रेंड्स प्रोबेबली ओपनिंग करते दिखेंगे। किन के साथ? अब अर्पित वास्तवा के साथ, वसावदा के साथ यहाँ पर फ्रेंड्स ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद विश्वराज जडेजा आपको वन डाउन पोजीशन पर देखेंगे। सेल्डन जैक्सन जो कि फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी खासी फॉर्म में सेकंड डाउन पोजीशन पर आपको यहाँ पर खेलते हुए दिखेंगे। विकेट कीपर की भूमिका भी इस टीम की तरफ से निभाते हुए दिखेंगे। अब फ्रेंड्स प्रेरक माकंड आपको दिखेंगे यहाँ पर थर्ड डाउन की पोजीशन पर। उसके बाद समर्थ व्यास एक दो ओवर भी कराएंगे बीच में। चिराग जानी यहाँ पर फ्रेंड्स दो से तीन चार ओवर भी डाल सकते हैं। जयदेव उनादकट यहाँ पर चार ओवर कराएंगे पूरे और कुसंग पटेल चार ओवर पूरे कराएंगे और फ्रेंड्स डी ए जडेजा यहाँ पर पूरे चार ओवर कराएंगे। उसके बाद चेतन सागरिया जो कि फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी खासी बॉलिंग कराते हैं, आईपीएल में आपने इन लोगों को देखा होगा बॉलिंग कराते हुए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारी ही बातें मैंने इस टीम की भी आपको बता दी है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं टीम के इन प्लेयर्स की जो है परफॉर्मेंस के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर इस मैदान पर जो है पेस वर्सेज स्पिन के रिकॉर्ड को भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हुए लास्ट के 10 मुकाबलों में आप लोग देख सकते हो कि पेसर्स ने 60 विकेट लिए हैं और स्पिनर्स ने यहाँ पर 46 विकेट लिए हैं, यानी कि थोड़े सा पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिले हैं स्पिनर्स की तुलना में। तो फ्रेंड्स आपको स्पिनर्स को जो है अपनी टीम से थोड़ा सा कम लेना है, एक दो स्पिनर को अपनी टीम में रख, एक स्पिनर को अपनी टीम में रखना है। आप चाहें तो स्पिनर को अवॉइड कर सकते हो, एक ऑलराउंडर स्पिनर ऑलराउंडर को आप अपनी टीम में ले सकते हो। अब फ्रेंड्स बाकी आप अपनी टीम में पेसर्स को लेके चल सकते हो। बात करें फ्रेंड्स टीम फॉर्म के बारे में तो यहाँ पर लास्ट के जो है कर्नाटक की फॉर्म आपको देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छी खासी फॉर्म है। लास्ट के जो है मुकाबला हारी है अपना, लेकिन उससे पहले के सारे मुकाबले जीती है। और यहाँ पर सौराष्ट्र की टीम अपना पहला मुकाबला हारी थी, उसके बाद सारे के सारे मुकाबलों को यहाँ पर विन किया है फ्रेंड्स। अब हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर बात कर लेते हैं प्लेयर्स की रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने आपके लिए कुछ प्लेयर्स लिए हैं कर्नाटक और सौराष्ट्र के बीच में से, जिनको आप अपनी टीम में पिक कर सकते हो। विकेट कीपर के बारे में बात करूँ तो शेल्डन जैक्सन को मैंने अपनी टीम में लिया है। फ्रेंड्स लास्ट के तीनों मुकाबले आप देख सकते हो, लास्ट के तीनों मुकाबले में फिफ्टी लगाई है और काफ़ी अच्छे खासे स्ट्राइक रेट के साथ लगाई है। अब फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर बैटर्स के बारे में, Manish Pandey one down position पर आते हैं अपनी टीम कर्नाटक की तरफ से। बत्तीस बनाए थे, तीन बनाए थे, इक्यावन बनाए थे। टीम इंडिया के लिए भी खेल चुके हैं और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो है आईपीएल में भी खेलते हुए दिखे दिखते हैं। करुण नायर इस बार जो है आईपीएल में नहीं खेले थे, लेकिन फ्रेंड्स आप इनकी फॉर्म देख सकते हो, काफ़ी अच्छी खासी फॉर्म है। अब अर्पित वसवादा के बारे में बात करूं फ्रेंड्स, लास्ट का मुकाबला इतना अच्छा नहीं गया था, लेकिन उससे पहले चंडीगढ़ के खिलाफ इन्होंने फ्रेंड्स सैंतालीस गेंदों में बेहतर रन की बहुत ही बहुत ही बेहतरीन पारी खेली थी। ऑलराउंडर्स के बारे में फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चिराग जानी के बॉलिंग प्रदर्शन को आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। एक विकेट लिया था फ्रेंड्स इन्होंने Delhi के खिलाफ, यूपी के खिलाफ इन्हें कोई विकेट नहीं मिला था, हैदराबाद के खिलाफ भी इन्होंने एक विकेट लिया था। बात करें इनकी बैटिंग के बारे में, लास्ट के मुकाबले में बयालीस रन बनाए उनतीस के अंदर में, बहुत ही बेहतरीन यानी कि फॉर्म में आ चुके हैं। कृष्णप्पा गौतम की बॉलिंग के बारे में बात करूँ, लास्ट के मुकाबले में विकेट नहीं मिला था, लेकिन एस के खिलाफ एक विकेट लिया था और चंडीगढ़ के खिलाफ फ्रेंड्स इन्होंने दो विकेट चटकाए थे। अब फ्रेंड्स बात करें कृष्णप्पा गौतम की बैटिंग के बारे में, तो यहाँ पर बैटिंग में इतना कुछ खास नहीं कर पाए हैं। अगर आप एक बॉलर के तौर पर पिक करना चाहें, स्पिनर्स के स्पिनर ऑलराउंडर के तौर पर इनको पिक करना चाहें तो आप अपनी टीम में पिक कर सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पर बात करते हैं बॉलर्स के बारे में, तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने जयदेव उनादकट को लिया है, कटोरी बॉलर कहते हैं इनको, काफ़ी अच्छी खासी बॉलिंग भी कराते हैं। एक विकेट लिया था Delhi के खिलाफ, सीजी के खिलाफ दो विकेट लिए थे और उत्तराखंड के खिलाफ भी फ्रेंड्स दो विकेट लिए थे। विनाशक विजय कुमार के व्यासक विजय कुमार के बारे में बात करूं, लास्ट के मुकाबले में विकेट नहीं मिला था, लेकिन लास्ट के दो मुकाबले काफ़ी बेहतरीन बॉलिंग कराई कराई है और दो और तीन क्रमशः इस प्रकार से विकेट लिया है। चेतन सकरिया, जिनके बारे में आप फ्रेंड्स जानते ही होंगे, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराते हैं। लास्ट के मुकाबले में फ्रेंड्स विकेट हालांकि इनको नहीं मिला था, लेकिन इस मुकाबले में विकेट लेने के इनके चांस बहुत ही ज़्यादा हैं। चंडीगढ़ के खिलाफ तीन विकेट लिए थे और उत्तराखंड के खिलाफ भी एक विकेट इन्होंने लिया था। फिर बिंदु दुबे, जो कि फ्रेंड्स Delhi की टीम से भी खेल चुके हैं आप आईपीएल में, इनको आप देख सकते हो लास्ट के मुकाबले में विकेट नहीं मिला था, लेकिन यूपी के खिलाफ इन्होंने तीन विकेट लिए थे और रेलवेज के खिलाफ इन्हें कोई भी विकेट नहीं, नहीं मिला था। तो फ्रेंड्स इन्हीं सारे प्लेयर्स की परफॉर्मेंस को देखते हुए हमने एक टीम चुनी है जिसको आप लगाकर अगर खेलते हो तो आप आसानी से जीएल को विन कर जाओगे। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं उस टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फिलहाल के लिए हमने आपके लिए एक टीम चुन के दी है। बाकी फ्रेंड्स आपको फाइनल टीम टॉस के बाद आपको जो है हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स विकेट कीपर के तौर पर मैंने शेल्डन जैक्सन को चुना है। लास्ट के तीनों मुकाबले में इन्होंने फ्रेंड्स बेहतरीन जो है अर्धशतक लगाया है। वाइस कैप्टन के तौर पर मैंने चुना है फ्रेंड्स क्योंकि फ्रेंड्स ये लास्ट के तीनों मुकाबले में इन्होंने फ्रेंड्स यहाँ पर अर्धशतक लगाया है। मनीष पांडे को अपनी टीम का कैप्टन बनाया है। क्यों बनाया है फ्रेंड्स? क्योंकि ये जो है प्लेयर है, इनके लिए सारे ही जगह पर खेलने का अनुभव है। करुण नायर को अपनी टीम में लिया है, अनुभव के तौर पर काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। Devdutt Padikkal, इनके प्लेयर जो है परफॉर्मेंस को आप आईपीएल में भी देख चुके होंगे। और यहाँ पर एच वराद को अपनी टीम में चुना है। कृष्णप्पा गौतम को एक ऑलराउंडर के तौर पर और वी विजय कुमार को अपनी टीम में फ्रेंड्स एक ऑलराउंडर के तौर पर पिक किया है। लास्ट का इनका परफॉर्मेंस देख के दोनों ही प्लेयर्स का काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। हालांकि कृष्णप्पा गौतम बल्ले से इतना अच्छा खासा खास नहीं कर पाए हैं, लेकिन इस मुकाबले में इनसे बहुत ही ज़्यादा उम्मीद है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कुछ बॉलर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जयदेव उनादकट को अपनी टीम में लिया है। लास्ट के तीनों मुकाबले में काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई है। केसी करियप्पा ने लास्ट के तीनों मुकाबले में काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई है। जगदीशा सूचित को मैंने अपनी टीम में लिया है, काफ़ी अच्छी खासी बॉलिंग कराई है और बैटिंग भी लोअर ऑर्डर में आके करते हैं। चेतन सकरिया को आप जानते होंगे, काफ़ी अच्छी खासी बॉलिंग कराते हैं। तो फ्रेंड्स इन चार बॉलर्स के साथ और चार बल्लेबाजों के साथ मैं इस टीम में गया हूँ। एक अपनी टीम में मैंने विकेट कीपर को चुना है जो कि शेल्डन जैक्सन है और वाइस कैप्टन के तौर पर भी मैंने अपनी टीम में चुना है। ऑलमोस्ट 90% प्लस पीपल इनको जो है अपनी टीम में चुन रहे हैं और 50% प्लस पीपल इनको अपनी टीम का कैप्टन बना के चल रहे हैं, पर हमने इनको अपनी टीम का वाइस कैप्टन बनाया है। मनीष पांडे को अपनी टीम का फ्रेंड्स यहाँ पर कैप्टन बनाया है। तो फ्रेंड्स आपको अगर टीम बढ़िया लगी हो तो आप इस टीम के साथ खेल सकते हो, बाकी आप अपनी टीम के साथ भी खेल सकते हो। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और Telegram को भी ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।